नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे बुद्वार के सुब मुहरत के बारे में बुद्वार के दिन किसी भी तरह का सुब कारी करना है, किसी भी सुब कारी की सुरुवात करनी है तो कौन सा समय स्रेष्ट रहेगा, कौन सा समय मुहरत के लिए उत्तम रहेगा सुब कार्य के सुबारम के लिए किस समय को चैन करना चाहिए यदि बुद्वार के दिन हम कोई सुब कार्य कर रहे है तो तो मित्रों बुद्वार के सुब मूरत के लिए बात करें तो सबसे पहले जो मूरत होता है वो सुब साड़े छे बज़े प्रारम होता है जो साड़े नौव बज़े तक रहता है यानि सुब साड़े छे बज़े से लेकर साड़े नौ बज़े तक का मूरत जो है वो स्रेष्ट मूरत होता है उत्तम मूरत होता है इसके बाद मित्रो बात करें तो दूसरा मूरत जो है वो 11 बज़े से साड़ा बारे बज़े तक यानि 12 बज़े का 30 मिनर तक का है मित्रो पहला मूरत जो है वो साड़े 6 बजे से साड़े 9 बजे तक का है दूसरा मूरत 11 बजे से साड़े 12 बजे तक का मूरत है इसके बाद मित्रो बात करें तो साम को 5 बजे से साड़े 6 बजे तक का मूरत जो है वो बहुती सुब मूरत है यानि कि आप इस समय में से किसी भी सुब समय का चैन कर सकते हैं इसके बाद बुद्वार का लश्ट जो मूरत है बुद्वार के दिन अगर आप दिन में कोई सुब कारी नहीं कर पाए तो साम का एक मूरत है जो कि 8 बजे प्रारम होता है और 8 बजे से रातरी 11 बजे तक का ये मूरत है तो बुद्वार को इन इन समय में आप सुब कारी कर सकते हैं किसी भी तरह का सुब मूरत करना है, सुब कारी करना है, सुबारम करना है तो इस समय में आप कर सकते हैं तो मित्रू ये है बुद्वार का सुब समय अब बात करें कि ये समय जो है वो भारतिय सूर्य उदय के अनुसार है अभी आप भारत से बाहर से है किसी अन्य देश से है और आपको सुब मुरत की जानकारी चाहिए तो कमेंट करके अवश्य बताए मैं आपको सुब मुरत के बारे में बताने का अवश्य प्रयास तो मित्रो ये थी बुद्वार के मुहरत के बारे में जानकारी जो मैंने आपको दी फिर में लेंगे नई जानकारी लेकर धन्यवाद